होगा अब महाविनाश, दुष्ट दलन होगा नाश। होगा अब महाविनाश, दुष्ट दलन होगा नाश। जंग की धरा से तुम आवाज दो। आन बान शान या फिर दिव्यास्त्र होगा दान, एक धनुष बाण पे उतार दो। होगा अब महाविनाश, दुष्ट दलन होगा नाश। जंग की धरा से तुम आवाज दो। आन बान शान या फिर दिव्यास्त्र होगा दान, एक धनुष बाण पे उतार दो। मन करे तो जिसको प्राण दे, मन करे तो जिसका प्राण ले, मन करे तो जिसको प्राण दे, मन करे तो जिसका प्राण ले। एक वही तो शक्तिमान है, एक वही तो शक्तिमान है। आज श्री की पुकार, ये ही भागवत का सार। आदि श्री की पुकार, ये ही भागवत का सार। युद्ध ही तो वीर का प्रमाण है।
हे मनुष्य, मैं प्रसन्नाक्षी श्री, निकनेम रितिका, आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों को जिस अद्भुत सत्य से अवगत कराऊंगी वह मेरे आराध्य ईश्वर पुत्र की प्रेरणा से निर्मित हुआ है। वह मेरे दिल और दिमाग में एक ऐसी ऊर्जा का निर्माण कर दिए हैं जो वर्ष 2030 तक के हालत की सूचना देने में सक्षम है। आप इसको केवल सुनकर जागें ही नहीं, परंतु संपूर्ण मानव जाति को जगा दें। इससे फ़ायदा यह होगा कि संपूर्ण मानव जाति को लुप्त होने से बचाया जा सके, और यही हमारे आराध्य Ishwar Putra Aadishri Arun जी के दिल की ख्वाहिश है। आज मैं यदि यह काम करने में सफल हो गई तो मैं समझूंगी कि इस धरती पर मेरे जन्म लेने का प्रयोजन पूरा हो गया। हे मनुष्य, अगर आज आप पूरी दुनिया में चल रहे सारे कॉन्फ्लिक्ट को वर्ल्ड मैप में एक एक करके रेड मार्क करते जाएंगे तो दुनिया आपको लाल रंग में दिखेगी। ज़रा गौर से देखिए इस मैप को। यह तस्वीर सैटेलाइट से ली गई है।
मिसाइल्स, रॉकेट फार्म्स और खून से लथपथ धरती का आज यही सत्य है। इस दुनिया की सबसे इंटेलिजेंट स्पीशीज मानव यानी हम एक दूसरे के दुश्मन बनकर आमने सामने खड़े हैं। हमारे सनातन धर्म में एक ऐसे ही युग का वर्णन है, जब धर्म अपने चरम सीमा पर होगा तब लोग आपस में मरते दम तक लड़ेंगे। धर्म, आस्था, विश्वास और प्रेम सब खत्म होने को आएगा। इसी को कहा गया है कलयुग। सभी धर्म ग्रंथों एवं पुराणों में बोला गया है कि कलयुग में ही कली और कल्कि के बीच होगा एक ऐसा भयंकर युद्ध जिसमें सृष्टि का विनाश और कलयुग का अंत होने वाला है। आज एक बटन दबाने से हजारों न्यूक्लियर बम कुछ ही सेकंड्स में धरती को खत्म कर सकते हैं। कहने का मतलब हम अपने उस अंत से चंद सेकंड ही दूर हैं। तो क्या कलयुग में मनुष्य धीरे धीरे विनाश की ओर बढ़ रहा है? क्या कलयुग अंत निकट है? और क्या जल्द ही कल्कि अवतार हम लोगों के सामने आने वाले हैं? सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग, यह चारों युग इस सृष्टि के चार डिफरेंट स्टेज हैं, जिसमें मनुष्य की फिजिकल, स्पिरिचुअल और मॉरल इवैल्यूएशन को बहुत ही डिटेल्स में मेरे आराध्य ईश्वर पुत्र जी ने आप लोगों को बताया है। वेदों और पुराणों में इन चारों युगों को मिलाकर बनता है एक महायुग, जिसका टाइम ड्यूरेशन है तिरालीस लाख बीस हजार वर्ष। सतयुग में देवता देवलोक में रहते थे और असुर पाताल लोक में। त्रेता युग में धर्म और अधर्म एक ही दुनिया में मौजूद थे, जैसे त्रेता में राम और रावण। द्वापर युग में धर्म और अधर्म एक ही परिवार में दिखने लगा, जैसे पांडवों में और कौरवों में। वहीं कलयुग में धर्म और अधर्म एक ही मनुष्य के अंदर दिखाई देता है। इसका मतलब जैसे जैसे काल चक्र आगे घूमता गया, मनुष्य अपने धर्म के मार्ग से थोड़ा थोड़ा दूर होते गए और उसके अंदर काम, क्रोध, लोभ, हिंसा जैसे अधर्मिक लक्षण बढ़ते गए। साथ ही साथ उनकी सोच, आयु और लंबाई भी कम होती गई। पुराणों में कहा गया है कि हर युग में जब जब इंसानियत, अच्छाई और चरित्र का पतन होगा, तब तब एक महाप्रलय होगा। इस सृष्टि की फिर से शुरुआत होगी एक नए युग के साथ, और ऐसे ही युग चक्र एक साइक्लिक ऑर्डर में घूमता रहता है। जैसे सतयुग के बाद त्रेता युग, उसके बाद द्वापर और फिर कलयुग आता है। यही चीज़ कलयुग के बाद रिपीट होती रहेगी। तो अब महायुग परिवर्तन के लिए होगा महायुद्ध और भयंकर नरसंहार।
पुराणों में जो वर्णन दिया गया है उसके साथ आज के समाज में कितनी समानताएं हैं, इसको जानिए ताकि आप आने वाले कल का अंदाज़ा लगा पाएं। त्रेता युग में मनुष्य थोड़ा स्वार्थी हुआ और ईर्ष्या, द्वेष जैसे अवगुण मनुष्य में जागने लगे, लेकिन अधर्म की मात्रा फिर भी कम थी। इसी युग में रावण वध के बाद जब श्री राम ने अयोध्या लौटकर राम साम्राज्य की स्थापना की थी और 11,000 सालों तक शासन करने के बाद जब वे वैकुंठ धाम लौट गए, तब त्रेता युग की समाप्ति हो गई। उसके बाद हुआ कालखंड का तीसरा युग यानी द्वापर युग। इसी युग से मनुष्य के चरित्र का पतन शुरू हो गया। दूसरों की संपत्ति, धन और यहाँ तक कि स्त्री पर बुरी नज़र डालने जैसा खराब प्रवृत्ति ने मनुष्य में जन्म ले लिया। द्वापर युग में मनुष्य जाति के अंदर चार वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का भेदभाव भी अपने चरम सीमा पर था। इसी युग में महाभारत लड़ाई भी लड़ी गई और एक बार फिर से नरसंहार हुआ और भगवान ने अपने श्री कृष्ण अवतार में आकर सृष्टि में धर्म की पुनर्स्थापना करी। लेकिन इसके बाद गांधारी के श्राप से भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु हुई। तब से शुरुआत हुई कलयुग की। स्कंद पुराण के अनुसार कलयुग 27 बार बीत गया है और 28वां कलयुग है जिसमें 5126 साल हैं। हम और आप कलयुग के अंत के अंत दिनों में हैं। ज्योतिष गणना के अनुसार 30 मार्च 2025 में कलयुग समाप्त हो जाएगा। इसके बाद एक बहुत बड़ा युद्ध होगा जिसकी ऑफिशियली घोषणा होगी और उसका नाम तृतीय विश्व युद्ध रखा जाएगा। इस युद्ध में भयानक नरसंहार होंगे और अंत में 8 अरब लोगों में से केवल 2 अरब लोग ही बचेंगे और 6 अरब लोग मर जाएंगे। धर्मशास्त्र जकर्याह अध्याय 13 का श्लोक 8 उलट कर देखो। धर्मशास्त्र एवं महापुराणों में भी यह कहा गया है कि हर युग की तरह कलयुग में भी अधर्म का विनाश होगा और धर्म की पुनर्स्थापना करने भगवान विष्णु अपने 10वें अवतार यानी कल्कि अवतार के रूप में धरती पर अवतरित हो चुके हैं। तो अब प्रश्न यह उठता है कि कौन है वह कल्कि अवतार और उनसे हमें मिलवाएगा कौन? कहाँ रहता है वह व्यक्ति? कैसा दिखता है वह व्यक्ति? कैसा बोलता है वह व्यक्ति? और क्या सोचता है वह व्यक्ति? क्या वह एक साधारण मनुष्य की तरह दिखता है या भयानक दिखता है, या वह बहुत प्यारा दिखता है?
अब थोड़ा सोचिए, आज के हालात क्या हैं। रूस आए दिन न्यूक्लियर वॉर की धमकी देता रहता है और रूस, फ्रांस, चीन, पाकिस्तान, इंडिया, इजराइल और नॉर्थ कोरिया के पास टोटल लगभग तेरह हज़ार न्यूक्लियर बम हैं। कभी भी अगर कोई न्यूक्लियर वॉर शुरू हुई तो इंसान की क्या दुर्गति होगी, इसका थोड़ा बहुत अंदाज़ा आप आराम से लगा सकते हैं। जापान की और हिरोशिमा नागासाकी को ध्यान में रखते हुए वह घटना दिल दहला देने वाली थी। हमारे और आपकी लापरवाही की वजह से सिर्फ इंसानों को ही नहीं बल्कि इस पूरी धरती को गहरी चोट पहुंचा चुकी है। आज धरती का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है। कई प्रजाति के जीव विलुप्त हो चुके हैं। पेड़ पौधे बेहिसाब काट दिए जाते हैं। मौसम भी बदलता जा रहा है। कभी भी भयानक बाढ़ आती है तो कभी अकाल, तो कभी सूखा, तो कभी भूकंप, और आती है सुनामी तथा फटते हैं ज्वालामुखी, और आकाश से आते हैं धरती से टकराने के लिए उल्का पिंड। तो अब प्रश्न यह उठता है कि ऐसी विषम परिस्थिति में आप स्वयं को कैसे बचा पाएंगे? अगर न्यूक्लियर बम फटे तो तीन मिनट में पूरी धरती पर की आधी आबादी खत्म। अब सबसे ज़्यादा चिंताजनक प्रश्न यह उठता है कि हम और आप बचेंगे कैसे? हमारे आराध्य Ishwar Putra आदि श्री जी ने बताया कि हमारे और आपके बचने के केवल दो ही उपाय हैं। पहला, जीवन की पुस्तक में अपना नाम लिखवा लें या मेमना की जीवन की पुस्तक में अपना नाम लिखवा लें, लेकिन पाप अथवा अधर्म के कारण आपका नाम जीवन की पुस्तक से काट दिया जाएगा, परंतु जिसका नाम मेमना के जीवन की पुस्तक में लिखा गया है वह किसी भी रीति से काटा नहीं जा सकता है। दूसरा, जीवन का मुकुट प्राप्त कर लो। इसके लिए ईश्वर ने हमसे कहा है कि मैं शीघ्र ही आ रहा हूँ, जो तुम्हारे पास है उसे थामे रहो, कोई तुम्हारा जीवन का मुकुट छीन न ले। अब फैसला आपको करना है कि आपको जीवन चाहिए अथवा मृत्यु। आपके पास केवल एक ही ऑप्शन है। धन्यवाद।